दोस्तों, आज हम बनाएंगे केले की सब्जी। तो केले की सब्जी मेरी एकदम से डिफरेंट होगी दोस्तों, आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा।
दोस्तों, जब आप इस केले की सब्जी को बनाकर किसी को भी खिलाएंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं जान पाएगा कि ये केले की सब्जी है। बहुत ही लाजवाब रेसिपी है दोस्तों। आप इसको दाल चावल के साथ भी सर्व कर सकती हैं, बहुत ही यमी लगता है। और आप इसको लच्छेदार पराठे के साथ भी सर्व कर सकती हैं दोस्तों, इसके साथ भी ये बहुत ही लाजवाब लगता है। तो ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है दोस्तों, आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। झटपट से बनने वाली और बहुत ही आसान रेसिपी है।
तो दोस्तों, इसको हम इसी तरीके से काट के रखेंगे और हम इनको पानी में ही डाल के रखेंगे। इस तरीके से हम पानी में डालेंगे इसको। तो आइए दोस्तों, इस रेसिपी को हम बनाना शुरू कर लेते हैं।
केले की सब्जी बनाने के लिए हम केले को इस प्रकार से काटेंगे दोस्तों। पहले हमने इसको गोल गोल काटा, उसके बाद हमने दो पीस कर लिए इसके। आप अपने अनुसार इसको शेप दे सकते हैं। तो अब इस केले की सब्जी बनाने के लिए हम एक मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम एक ग्राइंडर जार ले लेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे, दो तीन सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे, दो तीन कलियां हम लहसुन की यहाँ पे ऐड कर देते हैं। और ये है हमारा सूखा नारियल, एक चम्मच के लगभग ऐड करेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर देंगे हम यहाँ पे। और चार पांच के लगभग हम इसमें करी पत्ते भी ऐड करेंगे। और अब इसमें हम सूखा धनिया ऐड करेंगे दोस्तों। अब इसको हम पीस लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको पीस लिया है, इसका एक पाउडर बना लिया है इस तरीके से। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है दोस्तों इसमें। तो इस तरीके से हम पाउडर बना के रखेंगे इसका। तो अब एक कढ़ाई में हम तेल गर्म कर लेंगे। एक बड़ा चम्मच हमने यहाँ पे तेल गर्म कर लिया है। सबसे पहले इसमें जीरा ऐड करेंगे, थोड़े से हम इसमें करी पत्ते ऐड कर देंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी ऐड करेंगे। अब इनको हम चला लेते हैं, थोड़ा सा भून लेते हैं इनको। और थोड़ी सी हींग हम यहाँ पे ऐड करेंगे और दो साबुत लाल मिर्च ऐड करेंगे दोस्तों। इसको हमें पहले ही करना था लेकिन मुझे नहीं याद रहा, तो हम अभी कर देते हैं। इनको हम हल्का सा भून लेते हैं। और अब इसमें हम एक मीडियम साइज़ की प्याज जो कि हमने बारीक बारीक कट करके रखी है दोस्तों, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब इस प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये हल्की सी गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। तो यहाँ पे इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे दोस्तों, आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे अब इन मसालों को दोस्तों हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे, तो हम चला लेते हैं इसको और हम इस मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक कि ये हल्का सा कलर चेंज नहीं होता। तो यहाँ पे मसाले भुन चुके हैं, हम इसमें केले ऐड कर देंगे। तो सभी केले हम एक साथ ही यहाँ पे ऐड कर देते हैं और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इनको मसाले के साथ। इसमें हमें पानी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है दोस्तों। स्वाद अनुसार हम यहाँ पे नमक ऐड कर लेते हैं और नमक को भी हम अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स करेंगे केले में। तो अब इनको हम ढक के पकाएंगे दोस्तों तब तक जब तक कि ये केले जो हैं हल्के से सॉफ्ट नहीं हो जाते, ये बहुत जल्दी पक जाते हैं दोस्तों। तो हम ढक देते हैं इसको। पाँच मिनट के लगभग यहाँ पे हो चुके हैं। बीच में हमने एक बार इसको चलाया भी था। तो अब इनको हम फिर से चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो ये अच्छी तरीके से पक चुकी हैं। हम इनको ज़्यादा नहीं चलाएंगे, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं दोस्तों। तो अब इसमें हम सूखा मसाला ऐड कर देंगे जो हमने अभी तैयार करके रखा था, उसको हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं और अच्छे से मसाला इसमें ये वाला हमें ऐड कर लेना है दोस्तों। अब इनको बहुत ही आराम से हम चलाएंगे। इस मसाले को केले के साथ अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे हमने मसाला अच्छे से मिक्स कर लिया है दोस्तों और हल्का सा इनको भून भी लिया है। ऊपर से इसमें हम बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे और सर्व करेंगे इसको। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है केले की सब्जी। है ना कितनी डिलीशियस रेसिपी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you.